नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Last EXAM के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आप दिल्ली पुलिस के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। और जो बच्चे स्पेशल यानी कि जिसका सपना है दिल्ली पुलिस में ही मुझे लगना है, तो वो वीडियो को ज़रूर पूरा देखना, स्किप मत करना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं, आपको भी पता है आपकी जो वैकेंसी है वो नहीं आई है अभी तक, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वैकेंसी आपकी आएगी नहीं। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि आपका जो एमओयू है वो साइन हो चुका है, इसके रिगार्डिंग भी इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। उसके बाद दोस्तों काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि इस साल वैकेंसी नहीं आने की, अगले साल वैकेंसी आएगी, तो उनके बारे में भी मैं बात करूंगा। देखिए, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। 2017 में मैंने एग्ज़ाम दिया, 75 नंबर का स्कोर करा, एक नंबर से मैं उस एग्ज़ाम में रह गया। उसके बाद मैंने दोस्तों तीन साल तक कभी किसी से, किसी भी यूट्यूब चैनल पे जाके ये नहीं पूछा कि वैकेंसी कब आएंगी, कब इसका एग्ज़ाम होगा और कब कौन सी क्या अपडेट आ रही है। मैं ओनली अपने जो सिलेबस है उसको कवर करने में लगा रहा, अपनी जो तैयारी है उसको और बेटर करने में लगा रहा। क्योंकि देखो, जिसकी अब लास्ट डेट है ना, वो तो ये चाहेगा कि अगले मंथ मेरी उम्र कंप्लीट हो जाएगी तो इसी मंथ में वैकेंसी आ जाए तो मुझे इसमें मौका मिल जाए। लेकिन जिन बच्चों के पास में अभी टाइम है, एक साल का है, छः महीने का है, या फिर आपकी एज तेईस है, चौबीस है, बाईस है, ये कुछ भी मैटर नहीं करता। आप लोग अपने जो गोल है उस पर फोकस करो। आप ऐसे लाखों वीडियो देखते होंगे यूट्यूब पे जिसमें आपको ये बताया जा रहा है उधर की खबर है, इधर की खबरें हैं, लेकिन दोस्तों ना तो ये यूट्यूब पे आपका जो पेपर है ये क्वालिफाई होगा, ना ही आपका, अगर आपको मान लीजिए वैकेंसी आ रही है आपके नवंबर के फर्स्ट वीक में, तो वो जब वैकेंसी आएगी तो सबको पता लगेगा कि वैकेंसी आ गई है। उस टाइम आप अपना एक दिन ख़राब होगा और फॉर्म डाल लेना। लेकिन दोस्तों अगर आप ये करते हो कि जब तक वैकेंसी नहीं आती तब तक तो आप यूट्यूब पे अपना टाइम वेस्ट कर दो कि वैकेंसी नहीं आ रही, वैकेंसी नहीं आ रही, और देखो हर एक वीडियो को आप देख रहे हो कि वैकेंसी कब आएगी, क्या आएगी, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। दोस्तों अगर इतना टाइम आप अपनी स्टडी पे फोकस करो तो शायद, शायद दोस्तों आपके एक या दो, ज़्यादा नहीं तो दो या तीन नंबर तो आपके इंक्रीज होके डेफिनेटली आएंगे आंसर की में। और जो बच्चे अभी काफ़ी सारे आपने देखा होगा ना कि 2020 का जिसने भी एग्ज़ाम दिया है, जिनका फिजिकल हो चुका है, वो यूट्यूब पे लाखों वीडियो कट ऑफ की देख चुके हैं। अगर दोस्तों वो इतना ही काम पहले अपनी स्टडी में करते तो शायद उन्हें कट ऑफ देखने के लिए अब यूट्यूब पे नहीं आना पड़ता।
इस EXAM में मेरा इतना ज़्यादा स्कोर भी नहीं था, 78 नंबर का था। लेकिन दोस्तों जो मैंने ये अचीव किया है वो मुझे पता है मैंने किस किस कंडीशन में कैसे कैसे पढ़ाई करी है। आप लोगों से मैं इतना कहना चाहूँगा, आपकी जो vacancy है वो बहुत जल्द आएंगी। जल्द का मतलब ये नहीं होता कि आज मैंने वीडियो बना दिया कल आपकी vacancy आपको देखने को मिल जाएंगी। लेकिन जितनी भी आपके हमारे द्वारा आपने देखा होगा, ये चीज़ आप नोटिस करते होगे कि Last EXAM के द्वारा कभी भी आपको फेक न्यूज़ या कोई गलती से अगर कभी मैंने दे भी दी कोई गलत न्यूज़, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। लेकिन दोस्तों मैंने कभी भी आपका टाइम वेस्ट नहीं किया। मेरे वीडियो जाके देखो, आपको पाँच या सात मिनट के अंदर के सारे वीडियो मिलेंगे, क्योंकि मैं ऑन द पॉइंट बात करता हूँ। जो वीडियो में जिस चीज़ के लिए वीडियो बनाया है केवल उसी चीज़ की बात करता हूँ। हर वीडियो में मैं नोट्स की भी बताता हूँ, क्योंकि वो अच्छे नोट्स हैं, मैंने खुद ने भी तैयारी करी है उन्हीं से, आप भी ले सकते हो, अगर अच्छे लगे तो ले ले लीजिए। पर सबसे मेन बात यह है कि आप अपनी तैयारी कीजिए। अगर आप किसी दूसरे पर निर्भर नहीं हैं तो आप अपने खुद के नोट्स बना सकते हैं। अगर आपके पास में उतना टाइम नहीं है, अगर आपको नोट्स नहीं बनाना बना सकते तो आप किसी और के ले सकते हैं, हमारे भी ले सकते हैं। आप लोग ये सोचते हो कि vacancy आएगी, कोई टीचर बैच लॉन्च करेगा और उसका बैच लेके मैं पास हो जाऊंगा, ऐसा भी नहीं हो सकता, क्योंकि काफ़ी बड़े बड़े धुरंधर जो अपने आप को महारथी भी कहते हैं, उनका भी हाल आपने देखा होगा। इस vacancy में किसी भी यूट्यूब वाले का कोई भी सिलेबस नहीं आया है, ना तो उनके पढ़ाए हुए मैथ के क्वेश्चन आए, ना computer के क्वेश्चन आए, और जीके का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। तो आप ये चाहते हो कि मैं किसी के बैच पे निर्भर हूँ, मैं किसी के कोर्स पे निर्भर हूँ, तो दोस्तों ये आपकी गलतफहमी है। मैंने आज तक मैंने आज तक किसी का भी पेड कोर्स परचेज नहीं किया है और ना ही मैंने कभी किसी की क्लासेज ली हैं यूट्यूब पे जाके। अगर आपको दिल्ली पुलिस में लगना है, यार पंद्रह नंबर का मैथ है, तुम ये बोलते रहते हो कि मैथ नहीं आता, मैथ नहीं आता, पंद्रह नंबर का मैथ है केवल। अगर आप पंद्रह से बीस टॉपिक अच्छे से कर लेते हो तो आपके दस से बारह नंबर तो आ ही जाएंगे। मैं ये नहीं बोलता कि पंद्रह तुम लेके आओ, दस या बारह नंबर तो आ जाएंगे ना। अब बात करते हैं दोस्तों इस वीडियो के बारे में। देखिए मैंने आपको बताया था पिछले पाँच छः दिन पहले कि आपका जो एमओयू है वो साइन हो चुका है। अब जो आरटीआई का रिप्लाई आया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें इस कटिंग में मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये कटिंग है और ये कब का कटिंग है, ये सात अक्टूबर का आपका कटिंग है। इसमें जो लिखा गया है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं आराम से। The signing of MOU between SSC and Delhi Police is at final stage for conducting recruitment for the post of head constable ministerial, head constable AWTPO, constable executive, constable driver और MTS in Delhi Police through SSC. यानी कि जो आपकी vacancy है हेड कांस्टेबल की, ड्राइवर की, कांस्टेबल की, एमटीएस की, उनका जो एमओयू है वो फाइनल स्टेज में है। और इसमें आगे लिखा हुआ है after signing of MOU the vacancies will be notify by SSC shortly. यानी कि जैसे ही एमओयू आपका साइन हो, हो जाता है, आपकी जो vacancy है एसएससी के द्वारा निकाल दी जाएंगी।
दोस्तों मैंने आपको बताया कि एमओयू साइन हो चुका है, लेकिन जो आरटीआई है वो अपने बैक डेट पे काम करती है, आपको पता होगा। ये जो रिप्लाई है सात तारीख का रिप्लाई है, तो आप ये सोच के चलिए कि जैसे डिपार्टमेंट के अंदर जो चीज़ें हमें पता लगती हैं वो पाँच सात दिन और पहले की पता लग जाती हैं। जैसे अगर बीस तारीख को कुछ होने वाला है तो हमें लगभग दस या बारह तारीख को ही पता लग जाता है। तो हमारे द्वारा हर एक इन्फॉर्मेशन आपको सटीक दी जाती है। आपकी अगर फाइनल स्टेज में भी एमओयू है तो इसको साइन होने में कितने दिन लगेंगे? अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि एग्ज़ाम आने के बाद में हम तैयारी कर लेंगे, तो दोस्तों ये आपकी गलतफहमी है। जैसे ही वैकेंसी आएगी आपको केवल तीन से साढ़े तीन मंथ का टाइम मिलेगा और उस टाइम में दोस्तों आप अपना सिलेबस भी कवर नहीं कर पाओगे, तैयारी तो बहुत दूर की बात है। तो जिन बच्चों को लग रहा है कि हम तैयारी सीरियस होकर कर रहे हैं या दिल्ली पुलिस में ही लगना है हमें, तो अपनी तैयारी अच्छे तरीके से करने लग जाओ और हमारे द्वारा अब आगे हर वीडियो में आपको थोड़ा-थोड़ा मोटिवेट किया जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। और जो भी बच्चे अगर ड्राइवर के लिए स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे हमें मैसेज कर लीजिए, ड्राइवर और अपना नेम लिख के आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा। और जो बच्चे स्पेशल दिल्ली पुलिस के लिए किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इन नोट्स को परचेज कर सकते हैं और इनके लिए भी आप अगर डेमो देखना चाहते हैं तो इस नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप जैसे ही आप मैसेज करोगे आपको डेमो पीडीएफ भेज दी जाएंगी, आप उन्हें चेक करिए, अच्छे से चेक करिए। अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप नोट्स ले सकते हो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है आपके साथ में। तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।